हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Exampur C D S C A P F AFCAT exam prep YouTube channel पर। मैं हूं दीपेंद्र सिंह। स्वागत है आप सभी बच्चों का आज के सेशन में। तो एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज हम लोग पढ़ रहे थे। कल हमने देखा था कि कैसे आप पार्ट वन को किस तरीके से करेंगे, ठीक है। पहले तो थोड़ा सा रिमाइंड करते हैं कि क्या हमने पढ़ा था और इसके बाद हम लोग नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। उसी में सेकंड पार्ट पर चलेंगे। तो हमने पढ़ा था कि भाई ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus A square B square हमारे पास होता है एक ब्रैकेट में A square plus B square plus A B और दूसरे ब्रैकेट में हमारे पास होता है A square plus B square minus A B, ठीक है। फिर हमने और क्या सीखा था, और हमने ये सीखा था कि अगर इसको x मान लिया जाए, इसको y मान लिया जाए, तो यहां से अगर आप A square plus B square plus A B को आपने x माना हुआ है, ठीक है, और A square plus B square minus A B, A square plus B square minus A B को आपने y माना हुआ है, दोनों इक्वेशन को अगर आप ऐड कर देंगे तो क्या बन जाएगा, two times A square plus B square बराबर x plus Y हो जाएगा। तो यहां से A square plus B square बराबर बन जाएगा x plus Y बटे में कितना, दो, ठीक है। और दूसरा हमारे पास अगर इन्हीं दोनों इक्वेशन को घटा दोगे आप तो ये हमारे पास कैंसिल हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, two A B is equal to X minus Y. तो A B is equal to कितना बन जाएगा, x minus Y बटे में दो, ठीक। इस पर हमने एक दो एग्जाम्पल भी देखे थे, कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहता हूं कि if A square plus B square minus A B is equal to six, ठीक है, इसके बाद a की पावर फोर प्लस b की पावर फोर और प्लस हमारे पास a square B square, ये हमारे पास कितना है, सेवेंटी एट है, ठीक है। A की पावर फोर प्लस b की power four plus A square B square हमारे पास सेवेंटी एट है। तो अगर मैं पूछूं कि one upon A plus one upon B या one upon A square plus one upon B square हमारे पास कितना होगा, ठीक है, one upon A square plus one upon B square हमारे पास कितना होगा। तो आप जानते हैं कि one upon A square plus one upon B square तो हम निकाल नहीं पाएंगे, है ना, क्योंकि ए और बी की वैल्यू तो निकल नहीं सकती है। तो अगर इसको थोड़ा सॉल्व कर लिया जाए तो एलसीएम क्या बन जाएगा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर, यहां पर क्या आ जाएगा बी स्क्वायर, यहां पर आ जाएगा ए स्क्वायर। तो कुल मिलाकर क्या हो गया, A square plus B square upon कितना हमारे पास ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ये बन जाएगा हमारे पास A square plus B square upon A square into B square बन जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए देखो A square plus B square की वैल्यू चाहिए, और हमें अगर इसको देखोगे तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि A square plus B square upon क्या हमारे पास ए बी का होल स्क्वायर, ऐसे भी इसको लिखा जा सकता है, ठीक है।
तो हमें क्या चाहिए, हमें a square plus b square चाहिए और हमें ए बी चाहिए, और ये दोनों वैल्यू आप निकाल सकते हैं। कैसे, क्योंकि आप जानते हैं कि ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus a square b square is equal to होता है हमारे पास a square plus b square plus a b, और दूसरे ब्रैकेट में होता है a square plus b square minus a b, ठीक है। तो अगर इसकी वैल्यू हमारे पास अठहत्तर है, अगर ये हमारे पास अठहत्तर है और इसकी वैल्यू हमारे पास, इसकी वैल्यू नहीं पता हमें ना, माइनस वाले की वैल्यू पता है, तो यहां से हमारे पास a square plus b square plus a b मिल जाएगा मुझे। इसकी वैल्यू क्योंकि मेरे पास कितनी है, सिक्स है, तो छह से कितने बार कट गया, तेरह बार कट गया, तो a square plus b square plus a b is equal to कितना आ गया अपने पास, थर्टीन आ गया, ठीक है। अब आप चाहें तो डायरेक्ट x और y की, अगर आपको याद हो कि ये x होता है ये y होता है, तो डायरेक्ट आप निकाल सकते हैं। अदरवाइज दो इक्वेशन आपके पास दे रखी है, a square plus b square minus a b is equal to कितना हमारे पास है, सिक्स है। तो दोनों को ऐड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, two times a square plus b square मिल जाएगा, याद होगा आपको, है ना, तेरह छह अठारह, ठीक है, तेरह छह उन्नीस, अठारह नहीं तेरह और छह कितना हो गया, उन्नीस हो गया। तो यहां से a square plus b square हमारे पास कितना बन गया, तो आपके सर उन्नीस बटे में दो बन गया, नाइनटीन अपॉइंट टू बन गया। और हमें क्या निकालना है, a into B भी निकालना है, तो अगर a square plus b square plus a b बराबर अगर हमारे पास थर्टीन है और a square plus b square minus a b अगर हमारे पास छह है, तो अगर दोनों में घटा दो आप तो ये माइनस ये माइनस ये हो जाएगा प्लस का टू ए बी, और ये कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो ए बी हमारे पास कितना हो गया, सेवन अपॉन टू हो गया, ठीक है। ए बी हमारे पास कितना हो गया, सात बटे दो हो गया, और a square plus b square हमारे पास कितना हो गया, उन्नीस बटे में दो हो गया, ठीक है। तो अब आप यहां पर दोनों की वैल्यू रख देंगे, आपको आंसर मिल जाएगा, सवाल खत्म, ठीक है। आपको देखो इतना अगर नहीं करना है तो ये मैंने पहले ही सिखा दिया, आप यहां से भी डायरेक्ट कर सकते थे कि ये अगर x होता है ये y होता है तो a square plus b square होता है x plus y by two, और ए बी होता है हमारे पास x minus Y बटे में दो, ठीक है। लेकिन अगर नहीं याद है कोई दिक्कत नहीं है, दोनों को एक बार जोड़ दिया, तेरह और छह उन्नीस बटे दो आ गया, और तेरह में से छह गया सात, सात बटे दो आ गया, ठीक है। तो a square plus b square हमारे पास कितना है, उन्नीस बटे दो है, और ये क्या है ए बी, ए बी कितना है सात बटे में दो, और इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से हमें सॉल्व करके आंसर मिल जाएगा उन्नीस बटे दो और सात का स्क्वायर उनचास बटे में कितना चार, दो से ये दो बार कट जाएगा, दो ऊपर पहुंच जाएगा, तो अड़तीस बटे में उनचास हमारे पास क्या बन जाएगा, सवाल का उत्तर बन जाएगा। तो इस सवाल का जो आंसर है वो कितना हो गया, thirty eight upon forty nine हो गया, ठीक है।
हमें क्या दिया था, हमें दिया था a की पावर फोर प्लस बी की power four plus a square b square बराबर कितना सेवेंटी एट है, और a square plus b square minus a b हमारे पास कितना है सिक्स है। इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होती है, एक ब्रैकेट में प्लस वाला एक ब्रैकेट में माइनस वाला, तो ये सेवेंटी एट हो गया। इसकी वैल्यू निकालना, ये छह हमारे पास है तो कितना आ गया तेरह आ गया, प्लस वाला तेरह है माइनस वाला छह है, तो a square plus b square कितना आ गया उन्नीस बटे दो आ गया, और ए बी हमारे पास सात बटे दो आ गया। हमसे one upon a square plus one upon b square पूछ रहा था, तो L C M a square into b square हो गया, यहाँ पर b square plus a square मतलब a square plus b square upon a square b square की वैल्यू निकालनी है। इस चीज को आप ऐसे भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने कहा सर सॉल्व करके आंसर हमारे पास कितना आ गया, a square plus b square की वैल्यू उन्नीस बटे दो है, और ए बी का होल स्क्वायर, ए बी मतलब सात बटे दो, इसका होल स्क्वायर हो गया उनचास बटे चार, दो से दो बार कट गया, उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस बटे उनचास हमारे पास क्या बन गया, सवाल का आंसर बन गया। ठीक है, बात समझ में आई। चलो एक सवाल और करते हैं इसका। मैंने कहा कि if x square plus y square plus x y अगर हमारे पास है तेरह, ठीक है, या चौदह मान लेते हैं, ये फोर्टीन है, x की पावर फोर प्लस y की पावर फोर, या एक सवाल बिल्कुल बेसिक करा देता हूं आपको, x square plus y square minus x y बराबर हमारे पास कितना है सात है। ठीक है, तो आपसे पूछा जा रहा है कि x की पावर फोर प्लस y की power four plus x square y square हमारे पास कितना होगा। ठीक है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आप क्या करेंगे, आप जानते हैं कि जो आपसे पूछा जा रहा है उसकी वैल्यू क्या होती है। ये होता है हमारे पास एक ब्रैकेट में x square plus y square plus x y, और दूसरे ब्रैकेट में हमारे पास होता है x square plus y square minus x y, है ना। इसकी वैल्यू कितनी हमारे पास है चौदह है, इसकी वैल्यू हमारे पास चौदह दे रखी है, और इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी होगी सात होगी, चौदह सते अंठानवे, तो अट्ठानवे हमारे पास क्या बन जाएगा, सवाल का आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो बहुत ही आसान सवाल यहां पर हमारे पास बन गया, नहीं बन गया। अच्छा, अब अगर मैं आपसे एक सवाल यहां पर बनाऊं, मैंने कहा कि if sixteen ए की power four plus eighty one b की पावर फोर, ठीक है, मैंने कहा कि सिक्सटीन ए की power four plus eighty one b की पावर फोर और प्लस हमारे पास कितना ए स्क्वायर बी स्क्वायर है ना, तो ये बन जाएगा हमारे पास फोर या चार नौ छत्तीस, छत्तीस ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ठीक है। और इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी है, इसकी वैल्यू हमारे पास है फिफ्टी सिक्स, इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी है फिफ्टी सिक्स है। सिक्सटीन ए की power four plus eighty one b की power four plus thirty six a square b square बराबर कितना हमारे पास है फिफ्टी सिक्स है। ये हो गया ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus a square b square, ठीक है।
अब यहां पर मैंने क्या दिया, मैंने दे दिया आपको four a square plus nine b square और माइनस का कितना, माइनस का हो गया हमारे पास ए स्क्वायर बी स्क्वायर ना, माइनस के ए बी, तो दो इंटू तीन छह, सिक्स ए बी बराबर दे दिया मैंने आपको सात। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं कि बताइए four a square plus nine b square और प्लस का सिक्स ए बी हमारे पास कितना होगा, सिक्स ए बी हमारे पास कितना होगा, ठीक है। ये थोड़ा सा सवाल मैंने वैसा बना दिया जिसमें आपकी न्यूमेरिक वैल्यू भी दे रहा है, एल्जेब्रिक ही नहीं है, साथ में आपकी न्यूमेरिक वैल्यू भी दे दी, ठीक है। तो आप कंपेयर करवाइए इसको, इसको अपन लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं टू ए की पावर फोर, दो की पावर चार सोलह, ए की पावर चार चार, थ्री बी की पावर फोर और प्लस क्या हो गया हमारे पास a square b square, a मतलब टू ए स्क्वायर और बी मतलब थ्री बी स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार, फोर ए स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, नाइन बी स्क्वायर, तो नौ चौको छत्तीस, thirty six a square b square, बन गई बात। तो ये हमारे पास कितना है, फिफ्टी सिक्स है। अब इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होगी, इस, इसकी कंपेयर करा लो आप, x की पावर चार प्लस y की पावर चार plus x square y square से हो गया। x की जगह कितना है टू ए, y की जगह थ्री बी है, x की जगह टू ए, y की जगह थ्री बी है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होती थी, इसकी वैल्यू होती थी एक ब्रैकेट में x square plus y square plus x y और दूसरे ब्रैकेट में हमारे पास होता था x square plus y square minus x y, ठीक है। अब आप कंपेयर कर पा रहे होंगे, मतलब इस चीज को हम चाहें तो ऐसे भी अब लिख सकते हैं कि एक ब्रैकेट में ए स्क्वायर मतलब टू ए का square four a square plus b square मतलब नाइन बी स्क्वायर और प्लस का ए बी, ए बी क्या हो गया तीन दूनी छह, सिक्स ए बी, और दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा a square plus b square minus six a b is equal to कितना हो गया हमारे पास फिफ्टी सिक्स हो गया, ठीक है। ये वाली वैल्यू कितनी दे रखी है मुझे, सेवन दे रखी है, ये सात दे रखी है, सात इंटू इतना four a square plus nine b square plus six a b, ये into seven is equal to कितना फिफ्टी सिक्स, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास आठ आ जाएगी। बस आपको कंपेयर करना है और आंसर आपको मिल जाएगा four a square plus nine b square plus six a b is equal to कितना आ गया हमारे पास आठ आ गया, ठीक है, is equal to कितना आ गया हमारे पास आठ आ गया। तो उम्मीद है कि आपको जो पहला टाइप है वो अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अब चलते हैं थोड़ा सा एक सवाल और करते हैं इस पर, फिर चलेंगे आगे। जैसे मान लो नेक्स्ट हमारे पास है if x to the power two plus y square plus x y is equal to हमारे पास है फोर्टी फाइव, ठीक है, और x square या पैंतालीस नहीं, इसको पांच बना लेते हैं, ठीक है। X की पावर चार प्लस y की पावर चार और plus x square y square हमारे पास है फोर्टी फाइव, ठीक है। तो ये नौ बना लेते हैं, फिर इसको नाइन कर लेते हैं, ठीक है। अब आपको बताना है कि a upon b plus b upon a हमारे पास कितना होगा, ठीक है। पहला सवाल ये है और दूसरा सवाल है कि a square upon b square plus b square upon a square हमारे पास कितना होगा। ये दोनों सवाल आपको सॉल्व करके बताने हैं, ठीक है। A upon b plus b upon a कितना होगा, a square upon b square plus b square upon a square हमारे पास कितना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या किया जाए, अच्छा ए बी एक्स वाई में था तो आप एक काम करना है, इसको एक्स वाई में कर लेना। ये हो जाएगा एक्स बटे वाई प्लस वाई बटे एक्स पूछ रहा है हमसे, और ये पूछ रहा है x square upon y square plus y square upon x square कितना होगा, ठीक है। ये दो वैल्यू हमसे पूछी जा रही है, ठीक है। तो पहला तो आप देखोगे तो पहला हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से कर रहे हैं, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, देखो x की पावर चार प्लस y की पावर चार plus x square y square is equal to हमारे पास है फोर्टी फाइव, ठीक है। आप जानते हो कि इतना इंटू माइनस वाला, इसकी वैल्यू क्या होती है, x square plus y square plus x y, दूसरे ब्रैकेट में क्या होता है x square plus y square minus x y is equal to forty five, ठीक है। मैं पूरा एक्सप्लेन इसलिए कर रहा हूं ताकि जो बच्चा बिल्कुल बेसिक से पढ़ना चाहता है या जो बाद में ऑफलाइन देखेगा तो उसको भी ये सारी चीजें क्या आनी चाहिए, अच्छे तरीके से समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो ये फोर्टी फाइव हमारे पास है, फोर्टी फाइव अगर देखेंगे तो ये हमारे पास होता है कितना, x की power x square plus y square plus x y, ठीक है, और into x square plus y square minus x y. तो ये हमारे पास कितना है, नाइन है, into x square plus y square minus x y is equal to कितना है, फोर्टी फाइव है। नौ से कर जाए कितने बार, पांच बार, तो x square plus y square minus x y हमारे पास कितना आ गया, पांच आ गया, ठीक है। ये हमारे पास पांच आ गया। तो अब अगर ये पांच आ गया तो दोनों की वैल्यू निकाल लेते हैं, x plus Y निकाल लेते हैं और x minus Y निकाल लेते हैं ना। तो ये हमारे पास कितना है, देखो x square plus y square plus x y हमारे पास कितना है, नाइन है, और x square plus y square minus x y हमारे पास कितना है, पांच है, ठीक है। ये हमारे पास कितना है, पांच है, ठीक। तो अगर मैं यहां से x square plus y square निकालना चाहूं तो हमारे पास क्या आएगा, x square plus y square आएगा, दोनों के सम का आधा, तो नौ और पांच चौदह, चौदह का आधा कितना हो गया, सात हो गया, ठीक है। और अगर मैं यहां पर x into Y निकालना चाहूं तो कितना आएगा, नौ में से पांच गया चार, चार का आधा कितना, दो, ठीक है। X square plus y square कितना आ गया, सात आ गया, और x into Y हमारे पास कितना आ गया, दो आ गया।
नौ और पांच चौदह का आधा कितना सात, और नौ में से पांच गया चार बचा, चार का आधा कितना दो। समझ में आ गई बात? दोनों को घटा दीजिए एक बार, दोनों को जोड़ दीजिए, बात बन गई। तो यहां से अगर अपन देखें पहला सवाल, तो पहले सवाल में क्या हो जाएगा, अगर मैं एलसीएम ले लूं, इसको थोड़ा सा मिटा देता हूं ना, अगर मैं पहला सवाल देखूं तो यहां पर एलसीएम हो जाएगा एक्स वाई, तो यहां पर बन जाएगा हमारे पास x square plus y square. तो सवाल ही खत्म हो गया सीधा। X square plus y square हमारे पास कितना है, सेवन है, और एक्स इंटू वाई कितना है, दो है, तो आंसर क्या बन गया हमारे पास, सात बटे में दो बन गया। ठीक है, अब दूसरा सवाल हमारे पास क्या था, दूसरा सवाल हमारे पास था ये, दूसरा सवाल हमारे पास क्या था, दूसरा सवाल था x square upon y square और plus y square upon x square. ठीक है, तो एलसीएम क्या हो गया, एलसीएम हो गया x square y square, y square y square cut जाएगा, क्या बचेगा x की पावर चार, x square x square cut जाएगा, क्या बचेगा y की पावर फोर। इसको आप बताओ क्या लिख सकते हो। देखो हमें x की पावर चार प्लस y की पावर चार नहीं पता, हमें तो बस ये पता है कि x square plus y square हमारे पास सात है, और हमें ये पता है कि x into Y हमारे पास कितना है, दो है। यही तो पता है हमें, x square plus y square सात है और x into Y हमारे पास कितना है, दो है। हमें x की पावर चार प्लस y की पावर चार तो नहीं पता, लेकिन आपको एक फॉर्मूला पता है कि a की पावर फोर प्लस b की पावर फोर है ना, क्या होता है, अगर a square plus b square देखें, a square plus b square का होल स्क्वायर, तो आपको मिलेगा a की पावर फोर प्लस b की power four plus two a square b square मिलेगा। तो यहां से a की पावर फोर प्लस b की पावर फोर हम लोग कितना ले सकते हैं, a square plus b square का whole square minus two a square b square बराबर a की पावर चार प्लस b की पावर चार। ठीक है, लिख सकते कि नहीं? तो आपने कहा सर बिल्कुल लिख सकते हैं। तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूं, x square plus y square का whole square minus two x square y square है ना, a square plus b square minus two a b है ना, तो ये हमारे पास हो जाएगा two x square y square upon नीचे क्या बन रहा है एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ये तो बन रहा है a square plus b square का होल स्क्वायर ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus two a square b square, हमें चाहिए था सर इसकी वैल्यू, तो ये इधर आया तो माइनस का हो गया, तो x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर बराबर क्या हो गया, x square plus y square का whole square minus two x square y square. ठीक है, अब ये वैल्यू आपको पता है, ये भी वैल्यू पता है, कर लीजिए सॉल्व, आंसर आ जाएगा। तो x square plus y square कितना हो गया सात, सात का स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारे पास टू इंटू टू का स्क्वायर अपॉन कितना हमारे पास टू का स्क्वायर, तो सात का स्क्वायर हो गया उनचास, दो का स्क्वायर चार, चार दूनी कितना आठ, बटे में कितना हमारे पास चार, उनचास में से आठ गया कितना बचा इकतालीस, इकतालीस बटे चार हमारे पास क्या बन जाएगा सवाल का उत्तर। ठीक है, इकतालीस अपॉन फोर हमारे पास क्या बन गया सवाल का आंसर बन गया। समझ में आई बात, इकतालीस बटे चार क्या बन गया सवाल का उत्तर बन गया। ठीक है, तो दो सवाल थे, थोड़े से ठीक ठाक ही थे, तो अपन ने सॉल्व किए। पहले सवाल का तो उत्तर सीधा हो गया सात बटे दो, ये हमारे पास नौ था, ये पैंतालीस था, तो माइनस वाला कितना आएगा, पांच आएगा, ठीक है। फिर हमने यहां से क्या निकाल लिया, दोनों को जोड़ करके आधा किया तो ये मिल गया, घटा करके आधा किया तो ये मिल गया। और इसकी वैल्यू पूछ रहा था, एलसीएम एक्स वाई हो गया, x square plus y square upon x y, सात बटे दो, ये हमारे पास बन गया, ठीक है। दूसरा सवाल हमारे पास ये था कि x square upon y square plus y square upon x square कितना होगा, तो यहाँ पर एलसीएम हो गया एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, यहाँ पर एक्स की पावर चार प्लस वाई की पावर चार, सॉल्व किया तो यहां से आंसर कितना मिल गया मुझे, इकतालीस बटे में चार मिल गया, ठीक है, इकतालीस बटे चार मिल गया। अब चलते हैं हम लोग टाइप टू पर, ठीक है। देखो अब आते हैं अपन लोग टाइप टू पर, इसी आइडेंटिटी का दूसरा पार्ट। जैसे एक a square plus b square का होल स्क्वायर जब अपन लोग करते हैं तो क्या मिलता है, ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus two a square b square, ये मिलता है हमें। A square plus b square का होल स्क्वायर बराबर हो गया ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus two a square b square. मैंने क्या किया, ये जो पूरा two a square b square है इसको उठा करके लेफ्ट में ले आया, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट बन रहा है। इस वाले को पूरा उठा करके अपन ने क्या कर दिया, two a square b square कर दिया। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, हमारे पास बन जाएगा ए की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर। हमारे पास क्या बन गया, हमारे पास बन गया ए की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर, ठीक है। अच्छा, इस चीज को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, तो आपने कहा sir a square plus b square का होल स्क्वायर और माइनस इसको क्या मैं रूट टू ए बी का होल स्क्वायर लिख सकता हूं क्या, रूट टू ए बी का होल स्क्वायर लिख सकता हूं क्या? आपको सर बिल्कुल लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारे पास हो गया ए की पावर फोर प्लस बी की पावर, ठीक है। अब ये बन गया a square minus b square, तो क्या बन गया, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में हमारे पास a minus b, a square plus b square और माइनस का रूट ए बी, ठीक है। एक आपका ये कॉन्सेप्ट बन गया कि ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार हमारे पास कितना होता है, ठीक है। तो दो कॉन्सेप्ट आपके हो गए। दूसरी आइडेंटिटी जो आपकी बनी वो क्या बनी कि ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार बराबर a square plus b square plus root two a b एक ब्रैकेट में, और दूसरे ब्रैकेट में क्या हो गया, a square plus b square minus root two a b, ठीक है। ये हमारे पास क्या बन गया, दूसरा कॉन्सेप्ट बन गया। और आप समझ गए कि यहां पर भी क्या होगा, ए बी और a square plus b square की वैल्यू हमसे पूछी जाएगी या फिर और कोई सवाल हमसे पूछा जाएगा, ठीक है।
तो एक अगर एग्जाम्पल करें इसका तो क्वेश्चन नंबर वन की if a square plus b square plus root two a b बराबर हमारे पास है कितना इलेवन, और a square plus b square minus root two a b हमारे पास कितना है सेवन। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि a की पावर फोर प्लस b की पावर फोर हमारे पास कितना होगा तो आप बता देंगे। अगर मैं पूछूं कि a की पावर फोर प्लस b की पावर फोर हमारे पास कितना होगा तो आप बता देंगे। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि a की पावर फोर प्लस b की पावर फोर हमारे पास क्या होता है, a की पावर फोर प्लस b की पावर फोर हमारे पास होता है एक ब्रैकेट में a square plus b square plus root two a b और दूसरे ब्रैकेट में a square plus b square minus root two a b, ये होता है ना। इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। ये कितना दे रखा है ग्यारह, ये कितना दे रखा है सात, तो आंसर कितना बन जाएगा हमारे पास सेवेंटी सेवन। आंसर हमारे पास कितना बन जाएगा सेवेंटी सेवन। तो पहला बहुत बेसिक सवाल, आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक है। दूसरा सवाल अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पे, और सवाल करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर दो कि if a square plus b square minus root two a b is equal to हमारे पास सेवन, इसके बाद a की पावर फोर प्लस b की power four is equal to हमारे पास है ट्वेंटी वन, है ना, या हमारे पास हो गया फिफ्टी सिक्स। तो a square plus b square और प्लस का रूट टू ए बी हमारे पास कितना होगा। ये भी बेसिक सवाल हो गया, आराम से निकाल लेंगे, क्योंकि इसकी जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होती है एक ब्रैकेट में ये और एक ब्रैकेट में ये, है ना। तो सात इंटू आठ, सात अट्ठे कितना हो जाएगा छप्पन, तो a square plus b square plus root a b कितना बन जाएगा हमारे पास आठ बन जाएगा। ऐसी बात क्या नहीं, a square plus b square plus root a b हमारे पास कितना बन गया आठ बन गया, ठीक। तो सवाल खत्म हो गया। बाकी आप जानते हैं कैसे हुआ, a की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर बराबर a square plus b square plus root two a b, और दूसरे ब्रैकेट में हमारे पास हो गया a square plus b square minus root two a b, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी हमारे पास है छप्पन है, ये हमारे पास निकालना है, और ये कितना हमारे पास है सात, सात से जाएगा कितने बार आठ बार, आठ हमारे पास क्या बन जाएगा सवाल का उत्तर बन जाएगा। सही है कि नहीं है?
और सवाल बनाते हैं इस पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन हमारे पास बन जाएगा कि if ए की पावर फोर प्लस बी की power four is equal to हमारे पास है कितना, नाइनटी एट, ठीक, और a square plus b square minus root two a b बराबर हमारे पास कितना है, सात है। तो आप बताइए कि a square plus b square हमारे पास कितना होगा, ठीक है। A square plus b square आपको बताना है कितना होगा, बता देंगे, आराम से बता देंगे। कैसे, देखो इसकी वैल्यू क्या होती है, ninety eight is equal to क्या हो जाएगा, एक ब्रैकेट में a square plus b square plus root two a b और दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा a square plus b square minus root two a b, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं अपन लोग, ये वाली वैल्यू निकाल लेते हैं, ये कितना है, सात है। तो ninety eight upon seven is equal to a square plus b square plus root two a b. तो चौदह बार कट गया, a square plus b square plus root two a b बराबर कितना आ गया, चौदह आ गया, ठीक है। कितना आ गया, चौदह आ गया। A square plus b square plus root two a b कितना आ गया, चौदह आ गया, ठीक है। अब अगर ये हमारे पास चौदह आ गया तो एक हमें पता है कि a square plus b square plus root two a b बराबर हमारे पास चौदह है और a square plus b square minus root two a b ये हमारे पास कितना है, ये सात है। अगर दोनों इक्वेशन को जोड़ दिया जाए तो ये कट जाएगा, क्या मिलेगा मुझे, two times a square plus b square, चौदह और सात कितना, इक्कीस, तो यहां से a square plus b square हमारे पास कितना आ जाएगा, इक्कीस बटे में दो आ जाएगा। ट्वेंटी वन बाई टू हमारे पास क्या बन जाएगा, सवाल का उत्तर बन जाएगा। इक्कीस बटे दो हमारे पास क्या हो गया, सवाल का आंसर हो गया, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये हमारे पास दो कॉन्सेप्ट हो गए, एक और कॉन्सेप्ट यहां से बन सकता है। नेक्स्ट देखो कॉन्सेप्ट नंबर तीन, तो फिर हमारा ये जो टाइप है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ये टाइप हमारे पास कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो कॉन्सेप्ट नंबर तीन, कॉन्सेप्ट नंबर तीन क्या है, अगर ध्यान से देखेंगे तो हमने जितने भी कॉन्सेप्ट यहां पर बनाए हैं वो सारे प्लस वाले बनाए कि a square plus b square का होल स्क्वायर है ना, तो माइनस में भी बन सकता है। देखो कैसे बनेगा माइनस में, अगर अपन लोग माइनस वाला बनाए तो बनेगा a square minus b square का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा a की पावर चार प्लस b की पावर चार और माइनस कितना, two a square b square, ठीक है। एक a square minus b square का whole square, a square plus b square minus two a b.
आप क्या कीजिए, दोनों तरफ a square minus b square minus कर दीजिए। हमने क्या किया, दोनों तरफ ए स्क्वायर बी स्क्वायर घटा दिया, लेफ्ट हैंड साइड से भी घटा दिया, राइट हैंड साइड से भी घटा दिया। ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार minus two a square b square और माइनस का a square b square. Left hand side में अगर अपन ने ए स्क्वायर बी स्क्वायर हटाया तो राइट हैंड साइड में भी हमने क्या कर दिया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर घटा दिया। तो इसको अपन लोग क्या ले सकते हैं, a square minus b square का whole square minus a b का होल स्क्वायर। ये क्या बनेगा, ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार और minus three a square b square बनेगा, minus three a square b square. इसको अपन लोग क्या ले सकते हैं, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, ठीक है। एक ब्रैकेट में हो जाएगा ए प्लस बी, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, ठीक। अच्छा, दोनों जगह मैंने प्लस कर दिया, ये माइनस का आ जाएगा, माइनस का ए बी बराबर हमारे पास हो जाएगा ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार minus three a square b square, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट हमारे पास यहां पर बन गया, ये कॉन्सेप्ट हमारे पास यहां पर बन गया, ठीक है, कि ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार minus three a square b square is equal to क्या हो गया, एक ब्रैकेट में a square minus b square minus a b और एक ब्रैकेट में a square minus b square plus a b, ठीक है। ये हमारे पास क्या बन गया, कॉन्सेप्ट नंबर तीन बन गया। बात समझ गए? A square minus b square का होल स्क्वायर, एक ए की a square plus b square minus two a b. हमने क्या किया, दोनों तरफ a square minus b square घटाया, लेफ्ट हैंड साइड में भी a square minus b square घटाया और राइट हैंड साइड में भी क्या किया, a square minus b square घटाया। तो ये क्या बन गया, a square minus b square का whole square minus a square b square, और यहां पर आपने घटाया तो ये बन गया हमारे पास three a square b square, ठीक है। इसको अपन ने ए बी का होल स्क्वायर लिख दिया तो a square minus b square का होल स्क्वायर बन गया, a square minus b square का फॉर्मूला बन गया, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, ए मतलब a square minus b square plus b मतलब a b, a square minus b square minus a b, और ये बन गया ए की पावर फोर प्लस बी की power four minus three a square b square. तो ये हमारे पास क्या बन गया, कॉन्सेप्ट नंबर तीन बन गया, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि a की पावर चार प्लस b की पावर चार minus three a square b square बराबर हमारे पास क्या होता है, हमारे पास होता है a square minus b square plus a b, a square minus b square और माइनस ए बी, है ना। तो अगर ध्यान दीजिए यहां पर अगर ध्यान दीजिए कि इसको अगर x मान लिया जाए, a square minus b square plus a b को अगर x मान लिया जाए, a square minus b square minus a b को y मान लिया जाए, ठीक है, दोनों इक्वेशन को अगर आप ऐड कर देंगे, दोनों इक्वेशन को अगर आप ऐड कर देंगे तो ऐड करने पर ये कट जाएगा और क्या बन जाएगा, two a square minus b square बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास x plus Y. तो यहां से a square minus b square बराबर हो जाएगा x plus Y बटे में दो। ये हमारे पास क्या हो गया, a square minus b square हो गया। और अगर इन्हीं दोनों इक्वेशन को आप देखेंगे, a square minus b square plus a b बराबर हमारे पास x है, a square minus b square minus a b ये हमारे पास y है। दोनों को घटा दीजिए, घटा देंगे तो ये माइनस का, ये प्लस का, ठीक है, और ये भी प्लस का, ये घट जाएगा, ये घट जाएगा, क्या बचेगा, टू ए बी बचेगा। टू ए बी बराबर क्या हो जाएगा, x plus x minus y हो जाएगा, घटाया है x minus Y, तो यहां से ए बी हमारे पास हो जाएगा x minus Y बटे में, ठीक है, ए बी हमारे पास कितना हो गया, x minus Y बटे दो हो गया, और a square minus b square कितना हो गया, x plus Y बटे में दो हो गया। बिल्कुल ये तो सेम ऐसे हो गया ना जैसा पहले वाला था, बस ये अंतर हो गया यहां पर कि a square minus b square बन रहा है। समझ में आई बात? सवाल अगर इस पे करेंगे तो देखेंगे, सवाल अगर देखा जाए इसमें कैसे बनेगा तो आप समझ गए होंगे सवाल कैसे आने वाले हैं। कि अगर अगर क्वेश्चन नंबर वन की बात करी जाए कि a square minus b square और माइनस का ए बी बराबर हमारे पास है आठ, ठीक है, या बराबर हमारे पास है कितना दो, और a की पावर फोर प्लस b की power four minus three a square b square बराबर हमारे पास है कितना छह। तो आपसे पूछ रहा है कि बताओ a into B हमारे पास कितना होगा, a into B हमारे पास कितना होगा, ठीक है, a b हमारे पास कितना होगा। तो आपको दिया है a square minus b square minus a बराबर दो, a की पावर चार प्लस b की पावर चार minus three a square b square बराबर छह, ठीक है। तो हमने क्या सीखा अभी भी पूरा कॉन्सेप्ट हमने सीखा है कि a की पावर फोर प्लस b की power four minus three a square b square बराबर एक ब्रैकेट में a square minus b square plus a b और दूसरे ब्रैकेट में a square minus b square minus a b, ठीक है। तो हमें क्या दिया, ये वाली वैल्यू रखी है, हमें प्लस वाली मिल जाएगी तो वो निकाल लेंगे हम लोग, है ना। तो हमारे पास क्या होता है, हमारे पास होता है a की पावर फोर प्लस b की power four minus three a square b square बराबर a square minus b square minus a b.
और दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, a square minus b square और प्लस किसका, ए बी। ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी हमारे पास है, छह है, ये हमारे पास कितना है, दो है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी a square minus b square plus a b की। दो से कट जाएगा तीन बार, तो a square a square minus b square plus a b बराबर कितना आ गया हमारे पास, तीन आ गया। लेकिन हमसे ए बी पूछा था, ए बी निकाल लेते हैं, है ना। यहां से अगर अपन लोग देखें तो a square minus b square और प्लस कितना ए बी बराबर हमारे पास तीन है, और दूसरा हमारे पास क्या है, a square minus b square और माइनस ए बी हमारे पास कितना है, दो है। ठीक है, आपको ए बी निकालना है तो घटा दीजिए, ये माइनस का ये कट जाएगा, ये हो जाएगा टू ए बी बराबर एक, सब्ट्रैक्ट कर दिया अपन ने। ठीक है, तो ए बी हमारे पास कितना आ गया, एक बटे में ए बी हमारे पास कितना बन गया, एक बटे में दो बन। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके के सवाल हमारे पेपर में बन जाते हैं। ठीक है, एक और सवाल देखते हैं इसका, एक और सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। If a square minus b square minus a b बराबर हमारे पास है कितना, थ्री। ठीक है, और a की पावर चार प्लस b की पावर चार minus three a square b square हमारे पास कितना है, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री है। ठीक है, तो आपसे पूछ रहा है कि one upon a square a बटे बी माइनस बी बटे ए हमारे पास कितना, ए बटे बी माइनस बी बटे ए हमारे पास कितना होगा। आप समझ गए कि वही सवाल है जो पहला वाला था। सॉल्व करेंगे इसको थोड़ा सा तो एलसीएम आ जाएगा ए बी, ये हो जाएगा हमारे पास ए स्क्वायर, बी से भी कट जाएगा, a square minus b square बन जाएगा, a square minus b square upon कितना ए बी। दोनों की वैल्यू निकाल लो, रख दो, आंसर आ जाएगा। तो अगर ध्यान दिया जाए तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होती है, देखो जरा, इसकी इसकी वैल्यू होती है एक ब्रैकेट में a square minus b square minus a b और दूसरे ब्रैकेट में a square minus b square plus a b. ठीक है, तो अगर ये थर्टी थ्री है और ये हमारे पास कितना है, तीन है, तो ये कितना आएगा, ग्यारह आएगा। आएगा नहीं आएगा? मतलब हमें क्या मिल गया, हमें मिल गया a square minus b square plus a b बराबर ग्यारह, a square minus b square और माइनस का ए बी हमारे पास कितना हो गया, तो आप कहेंगे सर तीन हो गया। ठीक है, दोनों इक्वेशन को एक बार जोड़ दो, एक बार घटा दो। जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, जोड़ेंगे तो मिलेगा a square minus b square, कितना आएगा, जोड़ करके आधा कर देंगे, ग्यारह तीन चौदह का आधा सात, और एक बार इन्हें घटा दो तो क्या मिल जाएगा, ए बी मिल जाएगा। ठीक है, घटा करके आधा कर दो तो ग्यारह में से तीन गया आठ, आठ का आधा कितना चार, आठ का आधा कितना हो गया चार हो गया, ठीक है। तो A square minus B square कितना आ गया, सात आ गया, और ए बी हमारे पास कितना आ गया, चार आ गया। सेवन अपॉन फोर क्या बन गया, इस सवाल का उत्तर बन गया। सेवन अपॉन फोर हमारे पास क्या बन गया, सवाल का आंसर बन गया। तो ये है हमारे पास एल्जेब्रा की पहली आइडेंटिटी। अगर मैं तीनों आइडेंटिटी एक साथ लिखता हूं तो आपने सबसे पहले क्या पढ़ा था, कल वाली क्लास में आपने पढ़ा था कि a की पावर फोर प्लस b की power four plus A square B square बराबर होता है एक ब्रैकेट में A square plus B square plus A B, और एक ब्रैकेट में हमारे पास होता है A square plus B square minus A B, ठीक है। दूसरी आइडेंटिटी आपने क्या पढ़ी, a की पावर चार प्लस b की पावर चार बराबर होता है A square plus B square plus root two A B, और दूसरी आइडेंटिटी हमारे पास क्या होती है, A square plus B square minus root two A B, ठीक। तीसरी आइडेंटिटी हमने क्या पढ़ी, a की पावर चार प्लस b की पावर चार minus three A square B square बराबर हमारे पास होता है A square plus B square, A square minus B square minus A B, और दूसरे ब्रैकेट में क्या होता है A square minus B square plus A B, ठीक है। तो ये तीन आइडेंटिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब अगली क्लास में आएंगे तो इन पर करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको ये क्लास समझ में आई होगी। बाकी ठीक है, तो आप सभी जानते हैं कि दिवाली पर एग्जामपुर के सभी कोर्सेज पर आपको मिल रहा है पचहत्तर परसेंट डिस्काउंट। अगर हम cds और capf की बात करते हैं तो जो cds और capf है वहां पर हमारे पास आया हुआ है, cds और capf की अगर अपन लोग बात करें तो हमारा जो प्रहार बैच है, ठीक है, प्रहार जो बैच है उस बैच को आप परचेज कर सकते हैं, है ना। cds का जो बैच है या capf का जो बैच है या फिर दोनों का जो कॉम्बो बैच है, ठीक है, आप कॉम्बो भी परचेज कर सकते हैं, मतलब cds प्लस capf दोनों की आप एक साथ तैयारी भी कर सकते हैं, ठीक है। यहां पर आपको मिलेगा पचहत्तर परसेंट ऑफ। इसके लिए कुछ नहीं करना है आपको, आपको एग्जामपुर का ऐप डाउनलोड करना है और वहां जाकर के जो प्रहार बैच है उसको परचेज करना है। और इसके लिए आपको कोड क्या लगाना है, कोड लगाना है दिवाली सेवेंटी फाइव, ठीक है, D I W A L I seventy five, ये कोड लगाते ही आपको क्या मिल जाएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ। तो ये हमारी टीम की तरफ से आपको और आपके परिवार को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, और उम्मीद करते हैं कि आप सभी के लिए दिवाली बहुत ही बेहतरीन आए। और ये हमारी तरफ से एक छोटा सा आपके लिए गिफ्ट है, ताकि जो बच्चे सिंसियर हैं, है ना, और तैयारी करना चाहते हैं लेकिन उन्हें प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जो घूम घाम करके आते हैं यूट्यूब पर, है ना, फिर पूछते हैं कि सर कैसे गाइडेंस में आपके तैयारी करें। तो आप दो तरीके से तैयारी कर सकते हैं, एक तो सेल्फ और दूसरा होता है गाइडेंस, ठीक है। तो जो बैच है वो आपका आप समझ लिए कि गाइडेंस ही है, यहाँ पर जो प्रहार की क्लासेस हैं वो आपकी थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएंगी, है ना, इकतीस अक्टूबर से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। अगर cds की बात करते हैं तो हमारा जो सोलह अप्रैल को है, सिक्सटीन्थ अप्रैल को हमारा cds का पेपर है, cds वन की अगर बात करें, है ना, और cds टू हमारे पास थर्ड ऑफ सितंबर है, तीन सितंबर हमारा क्या है, cds टू का पेपर है। इसके बाद अगर अपन लोग बात करते हैं capf की, तो capf का जो एग्जाम होगा वो आपका होगा सिक्स्थ ऑफ अगस्त, छह अगस्त दो हज़ार तेईस को आपका एग्जाम होगा। तो इन एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए भी ये बहुत बढ़िया टाइम है, क्योंकि हमें नवंबर पूरा मिल गया, दिसंबर मिल गया, जनवरी, फरवरी, मार्च अगर अपन cds की बात करते हैं, और capf में अप्रैल मिल गया, मई मिल गया, जून मिल गया, जुलाई मिल गया, ठीक है, तो लगभग नौ महीने आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो आप क्योंकि capf में पेपर वन और पेपर टू दोनों आते हैं, तो पेपर टू आपको अच्छे तरीके से तैयार करना पड़ेगा। वहां पर रिपोर्ट राइटिंग आ रहा है, कॉम्प्रिहेंशन आ रहा है, इसके बाद प्रेसी आ रहा है, आर्गुमेंट राइटिंग आ रहा है, ग्रामर आ रही है, है ना, तो उनके लिए आपको टाइम लगेगा। ऐसा नहीं कि जब नोटिफिकेशन आया आपने तब तैयारी करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो एक बार फिर से आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हम मिलेंगे अगली क्लास में। और अगर आपको ये बैच ज्वाइन करना है तो आप एक बार फिर से बताता हूं कि ये जो दिवाली पचहत्तर कोड है, ये याद रखना कि ये सिर्फ सत्ताईस अक्टूबर तक ही वैलिड रहेगा। सत्ताईस अक्टूबर के बाद आपको ये ऑफर नहीं अवेल कर पाएंगे, तो make sure you will avail this offer before twenty seventh of October, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है, बाकी क्लास में तब तक के लिए take care, bye bye and जय हिंद।